क्लास में महाराजाग गंगा- सिंग विश्य विद्ध्याले भी कनेस्ट सेमेस्ट्र फ़स्ट उसमें बीएसी पार्ट फरस्ट के अंदर स्टोरेट सेमेस्टर फरस्ट है उसमें इनवर्सिटि ने इस बार जो पेपर पेटर्न लागू किया है वह है मल्टिपल चोइस क्यूशन यानि हमें एक क्यूशन के चार या पांच ऑप्शन मिलेंगे जिन में हमें एक ऑप्शन को टिक करते वे और मार सीट पे आंसर देना है तो इस्टोएट आज हम बात करते हैं ग्रूप थ्योरी यानि मैथ पेपर फरस्ट का जो है उससे हैं और इस्टार उसमें संक्रिया जो कईलाता है कब कहलाता है क्यार्य सथी में संक्रिया स्टार का तत्स्वक विद्यमान सहिं है c g में संक्रिया स्टार सहयचारी है d g में संक्रिया स्टार करम मिन में है या पांचों आप्शन मिल रहा है इनमें से कोई नहीं तो इस प्रकार के जो क्यूश्चन होंगे वह हम definition से ही solve कर पाएंगे तो जो हमारे पास इस्ट्वेंट paper first है समु सिद्धान्त या group theory का math का उसमें हम बात करते हैं कि सबसे पहली definition ही आती है हमारे पास समुच्चे है जी तो इस्ट्वेंट हमें यह परिवास आसे तो समुच्चे जी है तो जी के समुच्चे के मद्द जब संक्रिया लग के नया आविवाएगा वह यदी जी में होता है तो यह हो जाता है इस्ट्वेंट है यह यहां पर हम कह menor कहते हैं कि संक्रिया star है वह स्ट्ट्वेंट तो वह हमारे पास जी स्टार क्या चलाएगा जो जी समुच्चे और संक्रिया के साथ जो तो हमारे पास पास देगो option कौन सा है कि G में star और रव में में समभित होने पे क्या हो जाता है समुआग कहलाता है इसी परकार next question की बात करते है अगला question दिया गया है हमे नेमने द्विचर विजावली में G2 का पालन होता है अब student ये G2 क्या है तो हमें सभी को बता है कि group की जब परिवासा लिखते हैं तो group में क्या होता है कि कोई BGA निकाई G star एक group कहलाता है क्या कहलाता है group कहलाता है कब कहलाता है यदि उसमें निम्न परतिबंद सबसे पहले तो हमारे पास कोई भी आवियो हो student A और B किस के आवियो होंगे G के तो यहाँ पर हमारे पास संक्रिया क्या होने चीए सहंवरित होने चीए तो हम कहेंगे कि A star B belongs to G फिर student यहाँ पर G1 condition आती है जो G1 हमारा प्रतिबंद है वो हता साच्रियता तो साच्रियता के लिए हमारे पास तीन आवियो चीए student तो G के कोई भी हमारे पास तीन आवियो आवियो A, B, C belongs to G तो इन में साच्रियता किस परकार होगी कि A star B यानि A और B में आप संक्रिया लगा के पहले bracket solve करोगे और फिर C के साथ संक्रिया लगा होगे तो यह result B star C और बाद में star A के साथ संक्रिया लगाएंगे तो इसके result के बराबर होती है तो यह यहाँ पर हो जाती है साच्रियता फिर बाद आती है G2 तो G2 के लिए क्या होता है हमारे पास कि तत्समक अव्योग होना चीए क्या होना चीए संक्रिया का तत्समक अव्योग यानि कि हमारे पास कोई G में एक इससा अव्योग होना चीए E विद्यमान कि वो जी के प्रतेक अव्योग के साथ संक्रिया करें चाहिए वो लेप्ट साइट से करें या राइट साइट से संक्रिया के अवयोग पर कोई भी इफेक्ट नहीं डाले फिर हमारे पास होती है जी थ्री तो इस देखो यहां जी टू तो जी टू क्या आ गया तत्समक अवयोग तो तत्समक अवयोग होना चीए तो अब जनरली हमें पता है कि योग के यदि ये स्टार्ट संक्रिया है ये यदि योग क कि संक्रिया हो किसकी संक्रिया हो योग की यानि कि प्लस की तो हमेरे पास कौन सा अवयोव है कि जोग अन्य अवयोव में जोडने पर कोई इफेक्ट नहीं डालता वह हमारे पास होता है जीरो यानि कि जीरो आपके पास योग संक्रिया के लिए क्या होता है तत्समक और लेकिन संक्रिया क्या है क्या है और जीरो इस्टोट नेचरल नंबर में नहीं होचा या की पहला ऑप्सन आपके पास Cancel हो गया कि नेचरल प्लस संक्रिया के लिए विए जी टोगा नहीं करेगा तो यहमारे पास आश्य कỏi सेट फिर बात तो यहां पे देखो इस समुच्चे में 1 नहीं है तो यानि कि इसके लिए भी यह हमारे पास क्या हो गया cancel हो गया तो third student यहां पे natural number बात करेंगे कि यहां पे पालन होता है या नहीं होता तो यहां पे देखो natural number यहां के according बात करते हैं student तो यहां पे n 2 की power n है पर n यहां natural number है तो n का natural number 1 होता है student तो हमारे पास समुच्चे क्या हो जाएगा तो c के लिए तो c समुच्चे क्या बन जाएगा student 2 की power 1, 2 की power 2, 2 की power 3, dash dash और यह student गुणा संक्रिया के लिए बात होगी तो यहां देखो 2, 4, 8 इस प्रकार से हमारे पास आप यह वाएंगे लेकिन कुणान संक्रिया का तत्समख कोन है 1 वो इस समुच्चे में नहीं आएगा यानि कि इसके लिए भी यह cancel हो गया तो यहां पर तीनों के लिए ही cancel है यानि कि अब D option है उप्यूक सभी यानि कि तीनों के लिए है तो पालन नहीं होता तो यहां पर भी नहीं होगा तो यानि कि इसका अंसर क्या हो जाएगा यानि कि हमें तीन समुच्चे दी तीन हमें द्यूचर विजावलिया दी और उनमें यह लागू नहीं होता तो इसका मतलब इनमें से कोई नहीं है तो इसका option हो गया अब इसी परकार हम next question की और चलते हैं question number 3 तो question number 3 दिया गया है कि एक बीजी यह निकाई जी इस्टार एक group कहलाता है कब कहलाता है mind students तो यहां पर अभी पछले question में हमने बात की कि यह group कहलाता है तो में चीवन और जी टू तत्समगहता हो जी 3 student पर देलौम आवयव का अस्तित्व होता है पर्तिलौम अव्यों भी इस परकार विद्देमान होगा किसमे इस ट्रेंट जी में कि उनके मद्दे संक्रिया लगाएंगे ए ए इन्वर्स या ए इन्वर्स स्टार ए तो हमारे पास हमेशा तत्समक अव्यों प्राप्त होगा यानि कि यह जी त्री अव्यों यदि यह तीनों कंडिशन जी 1 ょका लगू होगा हो जाती है तो वो क्या लाएगा गुरॉप कहलाएगा तो यहाँ पर देखो आप्सन क्या दिया वा है कि एक बीजिए निकाहिए जी स्टार एक ग्रुप कहलाता है तो वहां पर अभी हमने बात की कि जी स्टार ग्रूप है तो तीनों कंडिशन यानि कि G1 भी लागू होना चीए G2 भी लागू होना चीए और G3 भी लागू होना चीए यानि कि तीनों ही लागू होने चीए तो देखो पहले ओप्षन में G1, G2 का पालन हो सही है लेकिन G3 भी होना चीए B में केवल G3 का पालन हो तो नहीं G1 और G2 का भी पालन होना चीए C option में G1 और G4 G4 student यहां ग्रूप के लिए आवशक नहीं है D option G1, G2, G3 का पालन हो यानि कि यह हमारे पास clear option होगा इसका D answer पर E तो वैसे ही नहीं है तो यह हमारे पास question number 3 answer क्या हो जाएगा D तो हम ओमार सीट में D का जो गोडा होगा वो हम लेके कर सकते हैं फिर बात करते हैं student next question question number 4 तो question number 4 student एक समी समूँ monoid कहलाता है तो यहां पे student जब गूप के लिए परिबाशित होती है तो कोई भी जैसे B जी निकाई जी स्टार में अब student यहां परती बन दिया दी G first G first क्या होता है student साच रियता तो साच रियता में student G के अवियोब कितने चीए हमें कम से कम तीन अवियोब चीए belongs to G क्या होता है A star B star C यहां पे हो जाएगा A star bracket B star C तो यहां पे student G क्या कहलाएगा यहां पे लागू होती है तो वह कहलाता सामी समू क्या कहलाता है student सामी समू कहलाता जी सामी समू है लेकिन उसने कहा कि यह सामी समू है इसका मतलब यह जीवन है वह आल्रेड़ी यहां पे लागू है उसने कहा मोनोईड कभ कहलाता है तो जब G1 आ जाता है इस्ट्वेंट तो फिर condition आती है G2 G2 होता है हमारे पास तत्समक अव्यव का अस्तित्व है का अस्तित्व है तो तत्समक अव्यव का अस्तित्व है इस्ट्वेंट तो यहाँ पर हमारे पास कौन से हो जाएगा G2 तो यहां पर जब G1 हो तो यह इस्ट्वेंट G2 लागू होता है तो यहां पर हमारे पास परतेक के लिए कोई तत्समग अब यह ओगा वो इस परकार विद्धे मान हो कि परतेक A बिलॉंग्स टू जी के लिए A स्टार E इकोल टू E स्टार E यानि लेफ्ट और राइट से मल्टिप्लाई हो कि कंसंक्रिया लागू हो तो अभी उसा हुए हो पर कोई इफेक्ट है नहीं आए तो यहां पर हमारे पास जी क्या कहलाएगा जी कहलाता है आए क्या कहलाता एस्ट्डिंट मोनोईट कहलाता है यानि की जीवन समही समू है उसके बाद में जी टू कंडिशन लागू हो जाती है तो जी क्या कहलाता है मोनोईट कहलाता है तो यहां पर student अमारे पास देखो option क्या है जी टू का पालन हो यानि कि यही option है जी थी का पालन हो जाए तो नहीं जी वन बाज फिर जी टू का पालन जी थी का पालन होने पर वह जाता है group जो हमने अभी बात किती तो यह भी नहीं होगा फिर जी वन भी नहीं है और जी टू जी थ्री एं तीनों का पालन वहने पर गुरूप हो जाएगा मॉनोड थोड़ी रहेगा तो यहां पर हमारे पास किसका का पालन होगा केवल जी जी तू का पालन या नि समय- समय शुमआ इसका मतलब जीवन तो ओल्रेडी वहां पे लग हुए लेकिन ै ॉ पालन नहों रहा है साथ में तो वो क्या हो गया मॉनोड तो इसका option हो गया ए जी टू का पालन हो तो यह हमारे पास student आज की class के लिए इतना ही 4 question थे अब next class में और other subject और math subject के हम और question लेके मिलते हैं तब तक आप पढ़ते रहिए thank you झाल